हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको किसी सर्किट पे KCL, किरचॉफ्स Current Law कैसे अप्लाई करना है। क्या बताने जा रहा हूँ? के सी, KCL, ठीक है, KCL, किरचॉफ्स Current Law को कैसे किसी सर्किट पे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो आप लोगों में से सबको पता है कि किरचॉफ्स Current Law क्या कहता है। किरचॉफ्स Current Law कहता है कि the algebraic sum of input and output current is equal to zero, यानी जो आपका आने वाला करंट और जो आपका जाने वाला करंट है क्या है, जीरो है। आप इस बात पर सहमत हो ना कि जो the algebraic sum of input and output current is equal to zero, ठीक है। तो मैं आपको एक सर्किट बनाता हूँ, उसके बाद समझाऊँगा कि हमारा जो KCL वो कहना क्या चाहता है। देखिए, मान लीजिए कि मैंने एक, मैं एक इलेक्ट्रिक सर्किट बना रहा हूँ, क्योंकि मैं इलेक्ट्रिकल से हूँ तो इलेक्ट्रिक सर्किट ही बनाऊंगा। और, अ, मेरे पास कु-, कुछ रास्ते हैं, कुछ रास्ते हैं, कुछ रास्ते हैं, कुछ रास्ते हैं, ठीक है। इसे मान लेता हूँ R one, R two, R three, ठीक है। ये करंट मान लिए फाइव एम्पियर, ठीक है, आर वन आर टू, ठीक है। अब देखिए, मैं KCL किरचॉफ्स Current Law की बात कर रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिया, करंट लिया। अगर मैं केवीएल की बात करता तो मैं यहाँ पे क्या ले-, लेता, वोल्टेज लेता। तो मैं KCL की बात कर रहा हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे करंट लिया है। ये तो आपको समझ आ गया होगा कि मैंने यहाँ पे करंट क्यों लिया, ठीक है। और ये जो आपको एरो दिख रहा है ना, ये करंट की डायरेक्शन है, यानी करंट किधर से फ्लो, फ्लो कर रहा है, ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है। करंट किधर की तरफ फ्लो कर रहा है, ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है। इतना समझ आया कि ये करंट के मैंने डायरेक्शन को मेंशन कर रखा है, ठीक है। हमेशा जब भी हम करंट सोर्स बनाते हैं ना, तो वो ऐसे बनाते हैं, उसमें हम वोल्टेज को भी मेंशन करते हैं, करंट को भी मेंशन करते हैं, वोल्टेज को नहीं, करंट को, ठीक है। अभी जो करंट गया है वो यहाँ भी जाएगा, ठीक है, यहाँ भी जाएगा, यहाँ भी जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए, आपको क्या अपने माइंड में ये लेना है कि जो ये आपका करंट है ना, ये एक साइकिल है। I mean यहाँ पे पांच साइकिल है टोटल। कितने साइकिल है? पांच साइकिल है। मान के चलिए, सपोज सोच के चलिए ऐसा दिमाग कि ये जो करंट है वो क्या है, क्या होता है करंट का definition, number of electrons, the flow of electrons, ठीक है। मान लीजिए कि जो इलेक्ट्रॉन्स है, I mean जो ये करंट है वो क्या है, साइकिल है। आपके पास टोटल पांच साइकिल है और आप पांच दोस्त हो, ठीक है, पांच दोस्त एक साइकिल को, पांच साइकिल को चला के इस पाथ पर जा रहे हो, आप लोग रेस लगा रहे हो फॉर एग्जाम्पल। तो आप, आप लोग इस रास्ते से जा रहे हो, जब रास्ता होगा तभी तो जाओगे, तो ये एक रास्ता है तो आप इस रास्ते से जा रहे हो, ठीक है। तो जब आप इस पॉइंट पे पहुंचोगे, इस नोड पे, इस जंक्शन पे, तो क्या होगा, इस जंक्शन पे पहुंचने के बाद आपको दो रास्ते मिलेंगे। कौन कौन से दो रास्ते मिलेंगे? एक तो नीचे की ओर, एक इधर की ओर। ये आप सोचो कि ये तो इधर चले जाओ, ये इधर चले जाओ, लेकिन आपके सारे दोस्त तो आपके साथ नहीं होंगे। आप सोचो कि नहीं भैया मैं तो इधर से चल लूं नीचे से, लेकिन आपके कुछ दोस्त कहेंगे नहीं भैया हम तो आगे से जाएंगे। देखिए ऐसा नहीं होता कि हम सारे दोस्त एक रास्ते से जाओ। जब बच्चे ज्यादा होते हैं ना तो वो अपना रास्ता खुद बना लेते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप लोग यहाँ से डायरेक्ट यहाँ आ जाओ, ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि रास्ता भी तो होना चाहिए ना। रोड रोड पे तो चलोगे, फुटपाथ पे से तो चलोगे, हवा में तो उड़ नहीं सकते ना। तो करंट को एक पाथ चाहिए होता है, ऐसा नहीं कि आप कहीं से भी कहीं चले जाओ। तो करंट को एक पाथ चाहिए होता है। तो हमारे पास दो पाथ है, एक ये तो इसमें से आ जाए, ये तो इसमें से आ जाए। तो क्या होगा, कुछ इलेक्ट, कुछ करंट इधर फ्लो करेगा, यानी कुछ साइकिल इधर से आएंगे, कुछ साइकिल इधर से आएंगे। अब हमें कैसे पता चले कितने साइकिल किधर से है, तो आपको V is equal to I R, ओम्स लॉ, ओम्स लॉ से पता चल जाएगा कि आपको कितनी साइकिल किधर आनी। ये आपके पास एक और है current division rule. Current division rule क्या कहती है कि जैसे कि आपको करंट डिवीजन रूल किसी सर्किट में करंट निकालने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो आपके पास कई सारे फॉर्मूले हैं, voltage division rule, current division rule या ओम्स लॉ, आप इनका यूज करके निकाल सकते हो। मेरे समझाने का मतलब है कि यहाँ पे जितनी साइकिल जाएंगी ना वो यहाँ पे डिवाइड होंगी होंगी, क्योंकि उनके पास दो रास्ते आ चुके हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं कि जो करंट है, जो इधर करंट है वो क्या आई है, ठीक है, और जो यहाँ से करंट फ्लो कर रहा है वो क्या आई, आई टू मान लेते हैं इसे, ठीक है, I one मान लेते हैं और इसे आई टू मान लेते हैं, क्योंकि दो ही तो पाथ है हमारे पास, तो I one I to कुछ भी मान लो, क्या फर्क पड़ता है, किसी को समझ आना चाहिए कॉन्सेप्ट। जब ने आई को, जब हमें पता है कि जो आई है वही करंट डिवाइड हो रहा है, तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ I is equal to I one plus I two, क्योंकि इनका समेशन ही तो ये करंट है ना। देखो करंट ऐसा नहीं कि अगर आप करंट कुछ दे रहे हो, यानी पांच साल के लिए इधर आई है ना तो पांच साल के लिए इधर से ट्रेवल करेंगे ही करेंगी, ऐसा कुछ नहीं कि अगर आपने पांच साल के लिए भेजे तो ये साइकिल बैक मार जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन कर रखी है, यानी साइकिल इधर की ओर चल रही है, साइकिल की डायरेक्शन उन्होंने मेंशन कर रखी है, यानी साइकिल की डायरेक्शन मेंशन कर रखी है तो साइकिल इधर की तरफ ट्रेवल करेगी। अब ऐसा भी नहीं कि यहाँ पे पहुंच के फिर वो रिटर्न आए, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि इसकी जो इस यहाँ से जो पोटेंशियल है वो हाई है, तो जो करंट है वो इधर इधर डिवाइड होगी, करंट इधर इधर डिवाइड होगी। अब हम देखिए जितना कम रेजिस्टेंस होगा उतना ही करंट उस सर्किट से ज्यादा फ्लो करेगा। यानी मैं कहूँ कि आर थ्री की वैल्यू जो आर थ्री है वो किससे लेस देन है, किससे, R one and R two से, ठीक है। तो करंट इसमें से ज्यादा फ्लो करेगा। ऐसा क्यों होता है? देखिए मान लीजिए कि आप लोग, आप एक बच्चे हो, ठीक है, आपको स्कूल जाना और स्कूल जाने पर ना आपके पास दो रास्ते हैं, एक रास्ते पे नाली है, गंदगी है, बहुत ज्यादा रुकावट, I mean उसमें आपको जाने में एक घंटा लग जाता है, और एक रास्ता ऐसा जिसमें सब सीधा पहुंच जाता अपने स्कूल, बिल्कुल साफ सुथरे, तो आप कौन से रास्ते से जाना पसंद करोगे? साफ सुथरे रास्ते से जिसमें कम समय लगे, ठीक है। तो लोग प्रैक्टिकली ऐसा क्या होता है कि जब, जब करंट फ्लो करता है तो वो ऐसा एक रास्ता कंसिडर करता है, मानता है जिसमें से जिसका रेजिस्टेंस कम हो। तो इसका मतलब ये नहीं कि सारे बच्चे उसी रास्ते से जाएं, ठीक है। मान लीजिए आपके पास दो रास्ते हैं तो एक रास्ता खराब है तो इसका मतलब ये नहीं कि सारे बच्चे सही रास्ते से जाएं, क्योंकि सबने तो वो रास्ता देखा नहीं होगा ना, कुछ बच्चे तो होंगे ही, चाहे क्लास में साठ बच्चे हैं तो ऐसा नहीं कि साठों के साठ बच्चे उसी उसी अच्छे रास्ते से जाएं, कुछ बच्चे होंगे जो खराब रास्ते से भी जाते होंगे। तो कहने का मतलब है कि ये ऐसा नहीं है कि अगर आपका, आपका इसमें रेजिस्टेंस कम है तो इस, इसमें से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, करंट दोनों में से फ्लो करेगा, कुछ करंट इसमें से कुछ करंट इसमें से। मान लीजिए पांच एम्पियर था तो यहाँ से दो एम्पियर और यहाँ से तीन एम्पियर, ऐसे करंट फ्लो करेगा। ये zero point one, zero point two कुछ भी हो सकता है, मैं तो बस एक वैल्यू कंसिडर करके चल रहा हूँ, ऐसा एग्जैक्ट नहीं कि दो एम्पियर ही फ्लो करेगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे दो रेजिस्टेंस क्यों लिया पता है आपको? मेरे कहने का मतलब है कि यहाँ पे इसके मुकाबले ये रेजिस्टेंस ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे देखो यहाँ पे एक सिंगल रेजिस्टेंस है, मैं कह दूं कि R three is equal to R one और are to, ठीक है। तो इसका मतलब क्या, इससे दो गुना ज्यादा रेजिस्टेंस यहाँ पर, इससे दो गुना ज्यादा रेजिस्टेंस यहाँ पर, तो करंट ज्यादातर इसमें से फ्लो करेगा। लेकिन अब देखिए, लेकिन अगर मैं कहूं कि मैं इसके एक पैरेलल में इसके एक पैरेलल में इसे शॉर्ट कर दूं, इसे शॉर्ट कर दिया मैंने, तो सारा करंट इसमें से फ्लो करेगा, क्योंकि इनको एक ऐसा रास्ता मिल गया जो इसमें बिल्कुल भी रेजिस्टेंस नहीं है। इसे बाईपास कहते हैं। हमने शॉर्ट सर्किट करके बाईपास कर दिया है, तो इसके अंदर से कोई करंट, इन दोनों के अंदर से कोई करंट फ्लो नहीं करेगा। मतलब जितना आपने करंट दिया वो सारा का सारा आपको आउटपुट में मिल जाएगा। ये शॉर्ट सर्किट कंडीशन बाईपास हो गया है, सारा का सारा जो करंट है वो बाईपास हो गया है। हमें, हमें पता होता है कि गांव के या शहर के बाहर एक बाईपास होता है, तो लोग इस गांव को छोड़ के लोग डायरेक्ट बाईपास, मान लीजिए कि आप कुछ लोग आपके शहर में आते हैं, उन्हें एक बाईपास का सीधा सीधा रास्ता दिख गया, ठीक है, जैसे आपके एरिया में भी कोई बाईपास होगा, मेन रोड होगा, तो वो लोग मेन रोड कंसिडर करके चले जाते हैं, तो गांव के अंदर नहीं आती, ये छोटे छोटे गांव हैं, ठीक है, तो आपका पूरा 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 बाहर चला गया, यानी इसके अंदर कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा इस सिचुएशन में। लेकिन अगर यहाँ कोई रेजिस्टेंस आ जाता तो आपका करंट इधर से फ्लो करता, क्योंकि यहाँ पे भी एक रुकावट आ चुकी थी। लेकिन अगर ये शॉर्ट सर्किट है पूरा, तो बाईपास होने के कारण इसके अंदर से कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। इतना समझ आया? तो हमें जो KCL है, किरचॉफ्स Current Law, वो यही बताता है कि the in, the input, the input and output is equal to zero, the algebraic sum of this current is equal to zero, ठीक है, जो अलजेब्रिक सम होता है वो जीरो होता है। आई इन का मतलब क्या है? आई इन का मतलब है the this sum I is minus I one minus I two, ठीक है, इज इक्वल टू आई, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। ओके, इतना समझ आया? ये हमें KCL बताता था, हम इसी तरीके से KCL सर्किट पे अप्लाई करते हैं। मैंने यहाँ पे KCL ये करंट, करंट इसलिए लिया क्योंकि हम करंट की बात कर रहे थे और करंट में एक करंट की डायरेक्शन दे रखी है, मेंशन कर रखी है, और ये करंट के डायरेक्शन ऊपर की तरफ है तो करंट ऊपर की तरफ ट्रेवल करेगा। समझ आया? अगर नहीं समझ आया तो आप मुझे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे टेलीग्राम, व्हाट्सअप या इंस्टाग्राम पे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हो। धन्यवाद।